मुझे लगता है कि जब आप सपने देखें तब कम से कम आपको पागल हो जाना चाहिए, राइट?
अच्छा। <laughs>
तब कम से कम आपके पास कोई लिमिटेशंस नहीं होने चाहिए। At least when you are dreaming you should break all the limitations. वो एक पॉइंट है जहां पागलपन चाहिए, और अगर वहां भी पागल नहीं हो पाते आप तो बड़ा मुश्किल है कि आप कुछ इतिहास बनाएंगे।
हेलो दोस्तों, मैं Dr. Yogendra Singh Rathore और मैं आप लोगों के लिए लाया हूँ इनर वेलनेस ट्राइब का अगला एपिसोड। आज हमारे बीच में मोटिवेशन मशीन मौजूद है जो मिलियंस ऑफ लोगों को देश भर में सेल्स में, मोटिवेशन में, माइंडसेट में इंस्पायर कर रहे हैं। So please welcome Shashish Tiwari.
Thank you so much sir मुझे यहाँ पे बुलाने के लिए, एंड इट्स सच अ प्लेजर। मैं देख रहा हूँ आपको और आपके सारे पॉडकास्ट के एपिसोड्स, तो वाकई मज़ा आ रहा है यहाँ पे आके।
सो Shashish, कैसे ये जर्नी शुरू हुई? काफ़ी यंग है आप और हाउ इट स्टार्टेड, कैसे चूज़ किया कि मुझे सेल्स कोच बनना है, लाइफ कोच और मोटिवेशन में आना है? मैं जहाँ तक जानता हूँ पहले आप शायद टीवी एंकर भी रहे हैं, ऐसा कुछ भी रहा है, रेडियो पे भी आप रहे हैं।
रेडियो पे
हाँ, तो ज़रा बताएं कि वो जर्नी वहाँ से इधर कैसे ट्रांसफॉर्म हुई?
मेरे पिताजी आर्मी में रहे हैं, तो जन्म गोवा में हुआ, फिर गांव में आ गए हम लोग, और गांव से जो प्राइमरी स्कूलिंग है, जो प्राइमरी एजुकेशन है, वो गांव से हुई और गवर्नमेंट स्कूल से हुई। तो गवर्नमेंट स्कूल में कोई ख़ास चीज़ें नहीं थी, और मैं हमेशा कहता हूँ अपने टॉक में भी कि वो हम लोग बोरा छाप स्कूल में जाते थे, वहाँ बोरा बिछा के पढ़ते थे, राइट? हाँ, मतलब बेंच नहीं होते थे।
ओके, राइट,
फिर वहाँ से एट्थ का एग्ज़ाम देने के बाद मैं पटना आ गया। पटना जब मैं आया तो मेरी एडमिशन सीधे सीबीएसई स्कूल में हो गई, क्योंकि मैं एट्थ बोर्ड का टॉपर था अपने डिस्ट्रिक्ट का।
ओके,
तो पापा को लोगों ने मोटिवेट कर दिया था कि खतरनाक लड़का है, राइट, अब आप इसे पटना लेके जाइए।
<laughs>
And he got motivated somehow, क्योंकि जब लोग आपसे कहते हैं कोई बात तो वो आपको सच लगने लगती। तो फिर वो मुझे पटना लेके आए और सीबीएसई स्कूल में एडमिशन करा दी। वो इंग्लिश मीडियम स्कूल है।
ओके,
और इंग्लिश बिहार के अंदर क्या है सर, आप जान के हैरान होंगे, और बहुत अच्छी बात है कि इस पॉडकास्ट पे Y S R, doctor Y S R के पॉडकास्ट से ये बात जाए तो सब लोग जान पाएंगे कि क्या असलियत है। आ, कई बार आपको लगता होगा और सबको लगता है कि बिहारियों की अंग्रेजी कमज़ोर होती है थोड़ी। अच्छा, ये कमज़ोर क्यों होती है?
अच्छा,
क्योंकि वहाँ पे टेंथ बोर्ड में इंग्लिश कंपल्सरी सब्जेक्ट नहीं है।
ओके,
यानी अगर आपको टेंथ पास करना है तो इंग्लिश में पास होना ज़रूरी नहीं है आपके लिए। आप फेल हो जाइए, आप हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड लेके आइए, वो नंबर जुड़ेंगे ही नहीं। जिस विषय के नंबर ना जुड़े वो विषय बच्चा क्यों पढ़ेगा?
सही बात है,
हम संस्कृत पढ़ जाते हैं, इंग्लिश नहीं पढ़ते, क्योंकि इंग्लिश का नंबर नहीं जुड़ना है। और बच्चे को क्या पता है, वो तो नंबरों के लिए पढ़ रहा है।
तो इसलिए इंग्लिश अच्छी नहीं होती हमारी, क्योंकि कोई पढ़ता नहीं है, ध्यान नहीं देता। और आपको जान के हैरानी होगी कि 2023 में हम बैठे हैं और अभी भी इंग्लिश कंपलसरी नहीं है हमारे।
क्या बात है, मुझे नहीं पता था इस बारे में।
ये आपको नहीं पता, ये हिंदुस्तान को नहीं पता, कई बिहार के लोगों को नहीं पता, किसी को नहीं पता।
स्ट्रेंज।
और मुझे कई बार गुस्सा भी आता है कि ऐसा क्यों है, कंपलसरी कर दो ताकि हम पढ़ लें।
<laughs>
तो इसके चलते हम लोग की इंग्लिश पे ध्यान नहीं कोई देता था। और फिर जब मैं पटना आया तो मुझे सीबीएसई स्कूल में बहुत दिक्कतें हुई, मुझे समझ में नहीं आती थी चीज़ें। लोग मेरा मजाक उड़ाते थे मेरे क्लासमेट्स की, तुम टॉपर हो, और मुझे इंग्लिश समझ में नहीं आती थी, तो मुझे बहुत मुश्किल हुई। आठ से नौ महीने मैंने कंटिन्यू किया, उसके बाद से मुझे ड्रॉप करना पड़ा। मैं पापा के पास गया और मैंने कहा मुझसे नहीं होगा, मैं फेल हो जाऊंगा, और अगर मैं फेल हुआ तो मेरा एक साल जाएगा, नाक आपकी कटेगी, मिठाई आपने बंटवाई थी, वो पूरे गांव में मिठाई बंटवा दिए थे जब मैं एट में टॉप आया था, <laughs> डिस्ट्रिक्ट टॉपर।
राइट।
तो उसके बाद से पिताजी को भी ये बात समझ में आई और मैं फिर आ गया हिंदी मीडियम में आ गया, अपनी औकात में आ गया। फिर मैंने टेंथ की, फिर इंटरमीडिएट की, ट्वेल्थ की, और उसके बाद से इंग्लिश सीखनी शुरू की मैंने। तो मेरे लिए इंग्लिश एक विषय नहीं था, दुश्मन था, युद्ध थी मेरी कि तू बड़ा ये मैं बड़ा, क्योंकि मैं हार गया था और हारना कबूल नहीं था।
राइट।
हम गांव से निकले हुए लोग, हम ज़िद्दी लोग, पहली बार हार गए कहीं, तो मुझे लगा यार इसको हराना है। तो इंग्लिश को हराने के लिए मैं काम कर रहा था और सात से आठ महीने लगे सर। उसके बाद से I became one of the youngest faculties of English in Patna.
क्या बात है, क्या बात है।
मैंने पढ़ाना शुरू कर दिया। मैं सत्रह साल की उम्र में जब मैं पार्ट वन में था तो मैं पढ़ा रहा था, मेरी बैचेज चलती थी, दो सौ तीन सौ लोग की मैं बैच ले रहा था।
राइट।
और वहाँ से फिर मैं फंक्शनल इंग्लिश में चला गया पटना यूनिवर्सिटी में। और इस तरीके से फिर मैं दूरदर्शन, आकाशवाणी, वो ना वो कॉम्पिटिशन्स होते थे तब, तो मैं कविताएं लिखता था, काव्य प्रतियोगिता।
क्या बात है।
तो कविताएं लिखने का जो शौक था उसके चलते मैं एक तो कॉम्पिटिशन में गया, वहाँ एक बच्चा मुझे मिला जो कहा कि मेरी ये कविता आकाशवाणी से प्रसारित हो चुकी है।
अच्छा।
तो मुझे लगा अच्छा ऐसा भी होता है क्या, कविताएं रेडियो पे भी आती हैं क्या, मुझे पता नहीं था आज तक। फिर जब ये बात मैंने सुनी तो फिर मैं खुद रेडियो पे गया, दूरदर्शन में गया अपनी कविताएं ले लेके, और फाइनली तब जाके मुझे मौका मिला दूरदर्शन आकाशवाणी में। और वो भी बड़ा इंटरेस्टिंग है क्योंकि दूरदर्शन में जब मैं गया सर तो मुझे वहाँ से आ, निकाल दिया गया, गेट से निकाल दिया गया।
अच्छा।
हाँ, मैं गेट पे गया और मैं कहा कि मुझे कविताएं अपनी यहाँ पे पढ़नी है दूरदर्शन में, और आज तक तो कोई गया नहीं था हमारे ख़ानदान में, पहला आदमी था मैं। तो उसने कहा कि आप आकाशवाणी पे कभी गए? मैं कहा कि नहीं। तो कहा पहले आपको आकाशवाणी में जाना होगा, उसकी सर्टिफिकेट लेके आइए, अगर वहाँ आपको मौका मिलता है, और फिर आप दूरदर्शन में आ सकते हैं।
अच्छा, पटना में अगल बगल है, इधर दूरदर्शन और इधर आकाशवाणी। फिर मैं आकाशवाणी में गया, वहाँ फिर मुझे मौका मिल गया,
अच्छा।
वहाँ मुझे मौका मिल गया। और फिर उसके बाद मैं सर्टिफिकेट लेके दौड़ा भागता फिर दूरदर्शन गया और फिर वहाँ भी मेरी कविताएं आया प्रसारित हुई दूरदर्शन आकाशवाणी से। लेकिन बाद में मुझे पता चला कि ऐसा कोई रूल नहीं है कि दूरदर्शन पे आने के लिए आकाशवाणी में जाना आवश्यक है, ऐसा कोई रूल नहीं है। ये इसलिए हुआ था कि मेरी आउटर पर्सनालिटी अच्छी नहीं थी।
अच्छा। ओके।
अब गांव से आए थे, simple living higher thinking, simple living higher thinking, हमें पता नहीं था कि पर्सनालिटी का क्या इंपॉर्टेंस है। तो हमें इसलिए भगा दिया था कि उसको लगता था कि ये अभी दूरदर्शन के लायक नहीं है, दिखने में सही नहीं है, पर्सनालिटी अच्छी नहीं है। और आकाशवाणी में तो सिर्फ आवाज आ रही थी, दिखने से कोई मतलब नहीं उसमें तो।
<laughs> बट फिर भी पीपल जज book by its cover.
<laughs> तो मैं जब पढ़ाना शुरू किया तो मेरे कई बच्चे जो थे स्टूडेंट, उनको मैं डायरेक्टली दूरदर्शन में लेके गया। Then I got to know कि there is no such rule, it all happened because of outer personality, so lack of outer personality.
So this is how it started.
हाँ, it started.
Then how the pivot happened? तो वहाँ से motivation में कैसे आपका रुझान आया, इंटरेस्ट जागा?
पढ़ाना तो शुरू कर दिया था और पढ़ाने के चलते कहीं ना कहीं बच्चों के साथ जब आप बात करते हैं तो एक motivation वाली बात रहती रहती है। आ, फिर उसके बाद से मुझे पढ़ाने के दौरान जब मैं पार्ट थर्ड में था, मुझे डायरेक्ट सेलिंग का एक सेमिनार देखने का मौका मिला। And then I came in touch with direct selling. और डायरेक्ट सेलिंग के अंदर फिर मैं वहाँ पे गया और वहाँ कुछ दिनों तक काम किया, कुछ वर्षों तक काम किया। और उसके बाद से आप कह सकते हैं कि एक ट्रैक मिला ट्रेनिंग के लिए या फिर बोलने के लिए, बड़े मंच मिले। और फिर वहीं से ये ट्रेनिंग, motivation, ये सारी चीज़ों का आप रूट कह सकते हैं, that's direct selling.
वहाँ से वहाँ से मिला।
हाँ, रूट वहीं से मिली।
तो आपने बीच में बॉडी की बात करी कि आपके लुक्स कैसे हैं, आपकी पर्सनालिटी कैसी है, तो क्या ये चीज़ आपकी भी सेल्फ एस्टीम को प्रभावित करती थी? जब इस तरीके का हुआ तो आपको क्या इससे इनसिक्योरिटी आती थी कि मैं दिखने में अच्छा नहीं हूँ या मेरी इंग्लिश अच्छी नहीं है, तो क्या ये आपके कॉन्फिडेंस को या सेल्फ एस्टीम को डाउन करता था?
ये तो अब पता चलता है जब फोटो देखते हैं <laughs> कि दिखने में अच्छा नहीं था या ऐसा था वैसा था, राइट।
हाँ, अच्छा अच्छा।
ये तो अब कभी कभी देखते हैं तो हंसी आती है, लेकिन तब तो बिल्कुल नहीं, कोई लेना देना ही नहीं था। इतना कॉन्फिडेंस, कभी कभी अभी भी हम लोग को लगता है कि इतना कॉन्फिडेंस क्यों था, ऐसा क्या था कि हम लोग को इतना कॉन्फिडेंस था कि नहीं कुछ कर लेंगे, कुछ तो बड़ा ही करेंगे और डेफिनेटली रुकेंगे नहीं। तो जब अब देखते हैं पिक्स या सारी चीज़ें तो फिर ऐसा लगता है कि हाँ, मतलब लोग जस्ट तो कर रहे थे तो सही कर रहे थे, they were not wrong, but अपने अंदर ऐसा कुछ भी नहीं था।
तो एक कॉन्फिडेंस का बेसिस क्या था, कहाँ से आ रहा था कॉन्फिडेंस?
मुझे लगता है कि कॉन्फिडेंस ऑनेस्टी से आती है।
Okay,
And I have been honest in whatever I did.
okay,
तो मैंने जो कुछ भी अपनी ज़िंदगी में किया मैं ऑनेस्ट रहा। जब मैं पढ़ता था और गांव में भी अगर पढ़ा पढ़ा मैं, राइट, तो मैं वहाँ पे टॉपर था।
तो मुझे ये पता था कि मुझे अगर जो भी काम करना है तो उसमें ऑनेस्टी के साथ काम करना है। जब आप ऑनेस्ट रहेंगे तो आप कॉन्फिडेंट रहेंगे।
Honest means what?
Means giving your hundred percent, giving your best. अगर आप अपना बेस्ट दे रहे हैं तो फिर आपको किसी के एक्सेप्टेंस की आवश्यकता नहीं कि आप मुझे कोई रिवॉर्ड दें, आप मुझे बोले नहीं आप तो बहुत अच्छे हैं। I know that I am giving my best and if I am giving my best I am confident. मैं कॉन्फिडेंट हूँ क्योंकि मुझे पता है कि मैं जितना दे सकता हूँ, मैं जितना कर सकता हूँ उतना तो मैं कर रहा हूँ। अब इसके बाद अगर कुछ नहीं हो रहा तो that's not in my hand. तो कॉन्फिडेंस इसलिए लोगों के अंदर नहीं होता क्योंकि वो कहीं ना कहीं खुद से डिसऑनेस्ट है, वो जितना कर सकते उतना नहीं कर रहे हैं। एंड सी व्हेन फ्रस्ट्रेशन कब आता है? जब आपको पता है कि आप कमाल कर सकते हैं और आप नहीं कर रहे हैं।
Yes,
When you know that you can go beyond your limits and whatever right now you are, उन सबसे आप कहीं परे की चीज़ हैं और आप जा सकते हैं और ये आप अंदर ही अंदर जानते हैं और आप नहीं कर रहे हैं, देन कम्स द फ्रस्ट्रेशन. तो मैं जिंदगी में कभी फ्रस्ट्रेटेड नहीं हुआ क्योंकि मैंने मेहनत की, मैंने स्ट्रगल की, लेकिन कभी फ्रस्ट्रेटेड नहीं हुआ, हताश नहीं हुआ। और इसलिए हताश नहीं हुआ क्योंकि मेहनत हमेशा की। तो कोई भी इंसान जो सौ प्रतिशत दे रहा है अपनी ज़िंदगी में, वो कभी हताश नहीं होगा, रिजल्ट के मारे तो नहीं होगा।
राइट. तो उसका अंदर से एक फुलफिलमेंट है कि इन द एंड वो जब अपने आप से पूछ रहा है कि यार मैंने तो अपना बेस्ट दिया ना, वहाँ पे तो कोई क्वेश्चन नहीं था। तो कई लोग जो रिजल्ट देख के डिमोटिवेट हो जाते हैं या दूसरों का अप्रूवल वैलिडेशन चाहते हैं और वो वैलिडेशन ना मिले तो कहीं ना कहीं उनके अंदर ही ये जो आपने ऑनेस्टी की कमी होती है या इनसिक्योरिटी होती है खुद के अंदर ही, जिसको वो बाहर से अप्रूवल चाह के ख़त्म करना चाह रहे थे, लेकिन जब अप्रूवल नहीं मिला तो वो इनसिक्योरिटी, वो डर और ज़्यादा बाहर आ जाता है।
चाहते हैं।
तो कभी डाउट आता था जर्नी में कि जब स्ट्रगल के दिन थे तो कोई कि अपनी कैपेबिलिटी पे कभी सेल्फ डाउट आता था?
मुझे आज तक नहीं आया। जब मैं इंग्लिश सीखने गया तो मुझे पता था कि मैं सीख लूँगा। आई वाज लाइक कि I I will do this right and I can definitely achieve it.
I was like
और मैं आपको बताऊं कि सब चीज़ों का जड़ मैं मेहनत को मानता हूँ। देयर इज़ नो शॉर्टकट मेरे ख्याल से। एंड हम सब, मुझे लगता है कि इस दुनिया में जितने भी लोग हैं जो आज सच में सफल हैं या फिर महान हैं, उन्होंने कमाल की मेहनत की है।
जी।
और दुनिया बस उनकी कामयाबियाँ देखती है या फिर जब वो कामयाब हो जाते हैं तब वो कैमरे के सामने दिखते हैं, लेकिन उसके पीछे की पूरी कहानी जो है वो मेहनत से भरी हुई है। तो मुझे कभी डाउट नहीं था, सेल्फ डाउट नहीं था। मैं इंग्लिश सीखने आया तो मुझे पता था कि मैं कर लूँगा, तो मैं बहुत मेहनत करता था। मैं आपको एक एक छोटी सी बात बता रहा हूँ कि जहाँ मेरी कोचिंग थी वो मेरे घर से इतनी दूर थी कि अगर मैं साइकिल से जाता तो आधे घंटे लगते, पच्चीस मिनट या आधे घंटे, लेकिन अगर मैं पैदल जाऊं तो डेढ़ घंटे लग सकते थे। तो मैं साइकिल से नहीं जाता था, मैं पैदल जाता था, ताकि मुझे डेढ़ घंटे मौका मिलेगा और मैं रोड पे बोलता जाऊंगा, बोलता हुआ आऊंगा।
ओके।
तो मैं प्रैक्टिस करता हुआ जाता था, प्रैक्टिस करता हुआ आता था। तो मैं उस टाइम का भी यूटिलाइजेशन करता था। अब तो मुझे ये लगता है कि अगर कोई भी इंसान मेहनत पे उतर जाए तो उसको सेल्फ डाउट नहीं होगा। सेल्फ डाउट सिर्फ इसलिए हो रहा है क्योंकि अभी तक उसने अपना हंड्रेड परसेंट कहीं भी किसी काम में नहीं दिया है। कोई भी काम आपकी रीच से, आपकी पोटेंशियल से परे तो है नहीं। Anything that you don't know can be learned, and what a man has done a man can do.
Yes
जो हो चुका है वो तो किया ही जा सकता है। दुनिया में तो वो भी लोग हैं जो वो करते हैं जो आज तक हुआ ही नहीं है।
यस,
हम तो वो कर रहे हैं जो हो चुका है लगभग लगभग।
मैक्सिमम तो ऐसे ही है।
हाँ, अब हमें इंग्लिश सीखनी थी और दुनिया सीख चुकी थी, कई लोग सीख चुके थे, हमें पढ़ाना था, दुनिया पढ़ा चुकी थी, हमें भी पढ़ाना था। हम डायरेक्ट सेलिंग में आए, मंच पे जाना था, कुछ बड़ा करना था, टीम बनाना था, कर चुके थे सब। तो मैक्सिमम काम हम क्या कर रहे हैं जो पहले से हमसे भी बेहतर लोगों ने कर दिया है और हमसे गए गुजरे लोगों ने कर दिया है। तो जब हमसे गए गुजरे लोग वो सब कर चुके हैं जो हम करना चाहते हैं, फिर सेल्फ डाउट किस बात का? हाँ, आप कुछ ऐसा इन्वेंशन करने वाले हैं, हाँ, आप अल्बर्ट आइंस्टीन हो गए हैं, आप कुछ खोज रहे हैं, आप थॉमस अल्वा एडिसन हो गए, कुछ खोज रहे हैं, तब सेल्फ डाउट हो भी सकता है कि यार अब तो दस हज़ार बार फेल हो गए, बल्ब बनेगा कि नहीं बनेगा। <laughs> लेकिन वो तो दस हज़ार बार फेल होने के बाद भी उनके पास सेल्फ डाउट नहीं आ रहा। तो वो काम जो पहले से इस दुनिया में हो चुका है उसके लिए सेल्फ डाउट क्यों क्रिएट करना?
Nice, very simplistic approach. Like कई बार हम कॉम्प्लिकेट कर देते हैं चीज़ों को, अगर ये देखें तो I think लोगों को बड़ा
आपकी स्टोरी सर, आप खुद इतने इंस्पायरिंग, मैं आपको तीन साल से देख रहा हूँ, और तीन साल नहीं, मैं कई वर्षों से, राइट, you know, हमने पहले आपको नासिक नासिक में सुना था, और वो दिन और वो कन्वेंशन और वो auditorium, the mover and shaker, तो वो हमें याद है आप उस मंच पे, और आपने रुला दिया था सबको।
देखा ये। यस यस, <laughs> ब्यूटीफुल।
उस समय से हम लोग आपको देख रहे हैं, और वहाँ से और पिछला जो तीन साल वहाँ से भी हम लोग आपको देख रहे हैं। तो कमाल की जर्नी आपकी रही है, और मुझे लगता है कि आप खुद एक एग्जाम्पल हैं कि कैसे hard work, consistency and a focused approach इंसान को इस लेवल तक लेके आ सकता है और डॉक्टर YSR बना सकता
बहुत ब्यूटीफुली सम अप आपने किया कि जो कंसिस्टेंसी, फोकस और हार्ड वर्क, ये तीनों एक्चुअली बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है।
इनफैक्ट आप यूट्यूब पे भी बहुत वीडियोस बनाते हैं और कंसिस्टेंटली वहाँ पे भी काम करते हैं। तो ये जो सोशल मीडिया और कंटेंट क्रिएशन की जो जर्नी है वो कैसे शुरू हुई और उसमें कैसे कंसिस्टेंसी मेंटेन करते हैं आप?
एक्चुअली मैं डायरेक्ट सेलिंग में जब था तो एक वक्त पे आके मैंने डायरेक्ट सेलिंग क्विट कर दी, आ, क्योंकि मेरे मेरे जो विचार थे, मेरी जो फिलॉसफी थी वो आ, कई बार मालिकों की फिलॉसफी से मैच नहीं हो रही थी, मिसमैच चल रहा था।
राइट।
तो मेरा दर्शन बहुत स्ट्रांग था, मैं इसे बहुत ही आध्यात्मिक तौर पे देखता हूँ और उस तरीके से वो मैच नहीं कर रही थी। तो एक कहीं ना कहीं इनर कन्फ्लिक्ट था कि कुछ गड़बड़ है, मतलब हम जो सोच रहे हैं वो नहीं हो रहा, लाइक तो कुछ बैड एक्सपीरियंस के चलते पर्सनल मैंने फिर क्विट किया।
राइट राइट
और इन 2016 और 17 perhaps I went to Bhagalpur, सब कुछ छोड़ के, हज़ारों की टीम, पाँच साल की मेहनत, और मैं वो बंदा था जिसको यूपीएससी करना था।
okay, अच्छा।
मैं अपने यूनिवर्सिटी का टॉपर हूँ, मैं अपने क्लास का टॉपर रहा हूँ, तो मैं फोकस था कि हम यूपीएससी कर लेंगे या कुछ ऐसा कर लेंगे। उन सब चीज़ों को छोड़ के एक आदमी जाता है डायरेक्ट सेलिंग में। मैं पढ़ा रहा था और पढ़ाना छोड़ के, और मैं रोड पे था। वो जो लोग कहते हैं ना मैं रोड पे आ गया, लिटरली मैं आया <laughs> कि मैं बोर्ड पे पढ़ाता था और वो एसी क्लासरूम छोड़ के और मैं आ गया कि सर अभी आप क्या कर रहे हैं, संडे को ये हो रहा है, ये हो रहा है, like on the road.
<laughs>
And I was doing invitation. और मैं अपने सेशंस में, ट्रेनिंग सेशंस में बोलता हूँ कि मैंने जितनी इन्विटेशन अपनी ज़िंदगी में की है शायद ही किसी ने की होगी। पटना का कोई गली, चौक, चौराहा ऐसा नहीं होगा जहां मैंने खड़े होके और लोगों को अननोन इन्विटेशन ना किया हो।
राइट।
इतना अधिक किया मैंने। दो दिन जो मेरे साथ चलता था उसको बुखार हो जाता। मैं सुबह छः बजे निकलता था, रात के लगभग बारह एक बजे आता था।
<laughs>
तो जब मैं छोड़ के फिर मुझे लगा कि फिर क्या करें, तो टीचिंग थी अपने हाथ में, वो तो ब्रह्मास्त्र है। तो हम पहुंच गए भागलपुर में और सात बच्चों से मैंने पढ़ाना शुरू किया। अगले छः महीने में भागलपुर का एक टाउन हॉल है, उसमें हम लोग सेमिनार कर रहे थे अपनी कोचिंग की।
क्या बात है,
हाउसफुल, बारह तेरह सौ बच्चे, खतरनाक तरीके से हाथ जोड़ना पड़ा मैं कि अगली बार आइएगा।
क्या बात है जी।
तो ये जर्नी रही। लेकिन उसके बाद से जो नॉलेज थी, जो एक लगाव था डायरेक्ट सेलिंग से, वो कहीं ना कहीं अंदर में था। मैं एडवोकेट था डायरेक्ट सेलिंग का, मैं कभी नेगेटिव नहीं था इस पद्धति से, इन, इसके दर्शन से। तो फिर मुझे लगा कि जो नॉलेज मेरे पास है, जो दर्शन मेरा है, जो अनुभव मेरे पास है, मुझे उसे शेयर करना चाहिए। And then we created a channel on YouTube. और यूट्यूब 2018 की नवंबर में हम लोगों ने एक चैनल शुरू किया, वहीं भागलपुर से।
राइट।
इन रियलिटी बता, हमारे पास नहीं था डीएसएलआर कैमरा, हम मोबाइल से वो रिकॉर्ड करके वॉइस ओवर जिसको बोलते हैं, वॉइस ओवर कर रहे थे और एडिटिंग करके, और ऐसे हम लोगों ने काम शुरू किया।
और तीसरी video got viral.
Okay,
Third, we have been fortunate enough, right, blessed enough. और तीसरी वीडियो वायरल हो गई और उसके बाद से लगभग तीन महीनों में ही हमारे पास एक लाख डेढ़ लाख सब्सक्राइबर थे।
क्या बात है ये।
लेकिन पहले एक लाख तक आ, शायद हम लोगों ने अपना चेहरा भी नहीं लाया था।
इस ऑडियो बनाते थे आप, सिर्फ सिर्फ ऑडियो देते थे।
हाँ, सिर्फ ऑडियो बनाते हैं तो कैमरा भी तो होना चाहिए।
<laughs>
<laughs> कहाँ से बनाएंगे? फिर हमने कैमरा खरीदा, कैमरा ही नहीं था हम लोग के पास डीएसएलआर, तो फिर क्या मोबाइल वाला वो उस तरीके की क्वालिटी नहीं आती, तो वॉइस ओवर हम लोग कर रहे थे।
राइट।
और फिर उसके बाद से जब कैमरा आया, बनाना शुरू किया, तो उसमें भी इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बता रहा हूँ, तब हमें बहुत सारे कमेंट्स आए कि सर ना वो वॉइस ओवर वाला ठीक था, आपका चेहरा बढ़िया नहीं है, वही काम करो।
<laughs>
<laughs> और बहुत सारे, एक दो नहीं, कितने ऐसे सजेशंस आए कि सर आपका लुक अच्छा नहीं है, आप एक काम करो, आ, वही वाला काम करो, हाँ जो कर रहे थे वो आवाज़ बढ़िया है तो आप वही कीजिए।
हाँ। अच्छा, आवाज ही करो।
बट वो जो आपने सेल्फ डाउट वाली बात कही, हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता कि दुनिया क्या सोच रही है। फिर मेरे पास एक क्वेश्चन था कि अमरीश पुरी का चेहरा वो कौन सा बहुत खतरनाक है, ओम पुरी का चेहरा वो कौन सा खतरनाक है, राइट?
<laughs>
सो अगर वो चेहरे, उनको चाहने वाले, उन चेहरों को चाहने वाले करोड़ों हो सकते हैं, तो भाई आपका चेहरा क्या खराबी है, क्या खराब है, बोलने दो जिसको बोलना है।
क्या बात है।
तो we were like कि आपको मेरा चेहरा पसंद नहीं, आप ना देखें, हमें पसंद है। हम कहां गन पॉइंट पे कह रहे हैं मेरी वीडियो देखो वरना मार देंगे, right? It's not like that. So in comments का कभी भी हमने उसको अपने मन पे हावी नहीं होने दिया। It's like कि लोग क्या कह रहे हैं, तो लोग वही कह रहे हैं जो वो सोच सकते हैं, वो अपनी सोच, समझ और ज्ञान से कह रहे हैं। ऐसा नहीं कि वो गलत है, उनकी सोच है, उनकी जितनी समझ है उससे वो कुछ कह रहे हैं, दे आर नॉट रॉन्ग. मैं आपको ये भी कहूं कि बहुत सारे जो क्रिटिसिज्म है या फिर जो नेगेटिव कमेंट्स बोल लीजिए, उसको हम लोगों ने अच्छे ढंग से लिया पॉजिटिवली, और हमने खुद में सुधार किए कि ऐसे मत करो या ऐसे मत बोलो, लाइक इस तरीके से, तो हमने किया।
तो जो कंस्ट्रक्टिव है, अच्छी इंटेंशन के साथ में आए।
और हाँ, जो कंस्ट्रक्टिव, हाँ हमने उसको अच्छे इंटेंशन से बना के कि नहीं ये सही बोल रहे हैं, हम लोग थोड़ा ऐसा गलत कर रहे हैं, तो हमने उस उससे हमें बहुत हेल्प हुआ। तो जो बुरे कमेंट्स लोगों को लगते हैं, अगर उसको भी लेने का नज़रिया सही हो तो वो आपको बेहतर तो बना देंगे।
क्योंकि कुछ तो है जो वो खराब देख रहे हैं, आपको नहीं दिख रहा, राइट? <laughs> उनको तो दिख रहा है। तो अगर आपको नहीं दिख रहा तो उनकी नज़र से देख लीजिए, और अगर आपको लगता है कि कुछ सुधारने लायक सच में चीज़ है तो उसको सुधार लीजिए। हाँ, लेकिन नेगेटिव कमेंट्स को हमने कभी खुद को रोकने के लिए इतना अधिकार नहीं दिया,
सो ट्रू।
हमने इतना राइट नहीं दिया कि आपकी गाली, आपके नेगेटिव कमेंट्स या आपकी किसी भी प्रकार की बिहेवियर हमें रोक दे।
तो जो कंस्ट्रक्टिव लगा उससे सीखते भी गए, जो बेसलेस है उनको तो कई बार कमेंट्स की नेगेटिविटी तो होती है, कई बार आसपास की भी नेगेटिविटी होती है।
इग्नोर किया।
तो how do you deal with the negativity when negativity is there in the environment? क्योंकि ज़्यादातर लोगों के आसपास के एनवायरनमेंट में एनकरेजमेंट का एनवायरनमेंट नहीं होता है। सो, कोई भी व्यक्ति अपने जीवन में उस नेगेटिविटी को कैसे डील करे अगर वो नेगेटिविटी आसपास से आ रही है तो?
अगर इन्वायरमेंट में है, आसपास है, आपकी सराउंडिंग में ही ऐसे लोग हैं, कई बार फैमिली में हो जाते हैं कि फैमिली में भी वैसे लोग नहीं हैं, सपोर्टिव नहीं हैं, और फ्रेंड सर्किल में भी कई बार ऐसा होता है कि आप कुछ कर रहे हैं और लोग कह रहे हैं आपसे नहीं होगा, या फिर इनकरेज ना करके डिस्करेज कर रहे हैं लोग। तो उस समय आपको दो तीन चीज़ें क्लियर करनी है। पहली चीज़, एग्जैक्टली आप जो कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं? इन लोगों को खुश करने के लिए? क्या आपका रियल पर्पस यही था कि मुझे मेरा भाई बोलेगा कि तू कमाल का काम कर रहा है और इसलिए मैं भाई को खुश करने के लिए काम कर रहा हूँ, मैं चार दोस्तों के लिए काम कर रहा हूँ, मैं अपनी सराउंडिंग के लिए काम कर रहा हूँ कि ए, इनको खुश करने के लिए? आप कर क्यों रहे हैं, किसके लिए कर रही हैं? अगर आपको लगता है कि नहीं, आपका इनर सेल्फ जो है उसके सेटिस्फैक्शन के लिए आप कर रहे हैं, मैं दोस्तों को खुश करने के लिए नहीं कर रहा, मैं अपने इनर सेल्फ को सेटिस्फाई करने के लिए काम कर रहा हूँ, तो मुझे क्या फ़र्क पड़ता है कि आप मुझे इनकरेज कर रहे हैं या डिस्करेज कर रहे हैं। I don't care, right? Because I am doing this for my inner self, for the satisfaction of my inner self, because what I am doing satisfies me, makes me happier inside. तो कोई चीज़ जो मुझे खुश कर रही है अंदर अंदर, तो उससे तो फ़र्क ही नहीं पड़ता कि आप क्या बोल रहे हैं। मैं बहुत ख़राब गाना गाऊं और चार लोग आके शिकायत करें कि यार ये यार बदलो, यहाँ से हटा दो इसको, हाँ, तो मैं वहाँ से हट जाऊँगा, गाने से नहीं हटूँ, क्योंकि वो जो सुबह सुबह मैं आलाप दे रहा हूँ वो आपको खुश करने के लिए नहीं दे रहा।
<laughs> लवली, ब्यूटीफुल। ड्रीमिंग का कितना बड़ा रोल रहता है कि कुछ लोग कहते हैं कि ज़्यादा बड़े सपने मत देखो, कुछ कहते हैं बहुत बड़ा सपना देख लो। तो व्हाट इज़ योर अप्रोच कि ड्रीमिंग किस तरीके से की जाए?
मुझे लगता है कि जब आप सपने देखें तब कम से कम आपको पागल हो जाना चाहिए, राइट?
अच्छा। <laughs>
तब कम से कम आपके पास कोई लिमिटेशंस नहीं होने चाहिए। At least when you are dreaming you should break all the limitations.
वो एक पॉइंट है जहां पागलपन चाहिए, और अगर वहां भी पागल नहीं हो पाते आप तो बड़ा मुश्किल है कि आप कुछ इतिहास बनाएंगे। जो इंसान सपनों को देखने में पागल नहीं हो पा रहा, वहां भी बंधा हुआ फील कर रहा है, और आपको बांध क्या रही है चीज़ें? डर, आपके अपने ही अनुभव पास्ट के। तो अगर आपको डर और अनुभव सपनों में भी बांध के रख ले रहे हैं तो रियलिटी में कहां तक जाएंगे आप?
सही बात है।
जो इंसान सपने देखने में डर रहा है, और सपने देखने का क्या मतलब है? खुद से वादा करना। What is a dream? A dream is a promise to yourself. This is a promise to myself. मैं कह रहा हूं कि मैं ये बनूंगा। This is a promise to myself. और अगर आप लीडर हैं, आप एक टीम को लीड कर रहे हैं, कंपनी चला रहे हैं, स्टार्टअप है, या मान के चलिए पॉलिटिकल लीडर है, तो आप लोगों से प्रॉमिस कर रहे हैं, वो सपने हैं।
राइट,
वादा करने में भी चूक जाएंगे तो जिंदगी में आगे कैसे बढ़ेंगे? वादे तो कर रहे होंगे आपको। तो मुझे लगता है कि ड्रीम का बहुत बड़ा रोल है, और इस दुनिया में जितने भी लोग आज अगर फर्श से उठ के अर्श तक पहुंचे हैं, ये वही लोग हैं जिन्होंने सपनों को देखने में डरना छोड़ दिया था। ये डरे नहीं थे, और अगर वो डर गए होते तो फिर वहां तक पहुंचते ही नहीं।
राइट,
आप देखिए, जितनी भी अमीरी की कहानियां हैं वो गरीबी से शुरू होती, तो उस गरीबी में कोई कैसे सपना देख सकता है? उसमें साहस होगा सपनों को देखने का। <coughs> दूसरी चीज़ क्या है कि ड्रीम एक एनर्जी है। जब आप ड्रीम लेते हैं, जब आप ड्रीम ड्रीमिंग कर रहे हैं, you are feeling energetic. अभी हम लोग बैठ के सोचे कि हमें मुख्यमंत्री अब बनना है, हम प्रधानमंत्री के बारे में सोचेंगे कि 20 साल के बाद हमें इस देश का प्रधानमंत्री बनना है। You will get some sensation, that sensation will be different
right, if you truly believe in that, yes.
if you truly believe या तो वो सेंसेशन अलग होगा, और वो ड्रीम जो है, वो एनर्जी जो है, वो आपको एक्ट के लिए डायरेक्ट करेगी। अगर कोई एक्शन नहीं ले पा रहा, इसका ये मतलब नहीं है कि उसको चीज़ें करनी नहीं आती, इसका ये मतलब है कि सपने मर चुके हैं उसके। So if you don't have dream as the form of energy, you will be not able to act. आप एक्ट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि एक्शन का जो फ्यूल है वो ड्रीम है। तो आपका एक्शन उतना ही होगा जितना उसको फ्यूल दे रहे हैं आप। कार उतनी ही चलेगी जितना फ्यूल है उसके पास। इंसान उतना ही मरेगा अपने लिए या दुनिया के लिए, ज़माने के लिए, जितना बड़ा ख्वाब देख रहा है वो। इसलिए कहा जाता है एक ड्रीम पूरा हुआ, दूसरा देखो, दूसरा पूरा हुआ, तीसरा देखो। मतलब dream after dream, there is a journey of dreams, right? खत्म कभी नहीं होने चाहिए। ड्रीम खत्म, आप खत्म।
So how to deal with that comfort zone, जो आपने कहा कि कई लोग एक पॉइंट तक पहुंचते हैं, उसके बाद कंफर्ट जोन में आ जाते हैं, उस कंफर्ट जोन से निकल नहीं पाते हैं। तो कंफर्ट जोन से डील करने के लिए आप क्या करते हैं and how you deal with it and how you advise other people to come out of comfort zone?
Comfort zone का मतलब क्या है? मतलब जब आप फिजिकली या मेंटली किसी भी प्रकार से कोई पेन फील नहीं कर रहे, आपको स्ट्रेस नहीं हो रहा, लाइक ना फिजिकली और ना मेंटली, तो आप कंफर्ट जोन बोल सकते हैं कि मैं कंफर्ट जोन में रह के काम कर रहा हूँ।
सही बात है।
ठीक है, कंफर्ट जोन में वही लोग हैं जिन्होंने कुछ पा लिया है और जितना पा लिया है उससे लगभग खुश है। कंफर्ट जोन से निकलने के लिए आपको बिगर पर्पसेस चाहिए, बिगर ड्रीम्स चाहिए कि कोई चीज़ हो जो आपको कंफर्ट से बाहर लेके जाए। आप तो लेके नहीं जा पाएंगे।
हाँ।
मुझे लगता है कि अलार्म आपको तब तक जगा रही है जब तक ख्वाब नहीं जागे हैं अंदर में, तब तक अलार्म की ज़रूरत है।
<laughs>
तो सुबह की अलार्म आप क्यों लगा रहे हैं? क्योंकि अभी ख्वाब नहीं जागे अंदर में। तो जब तक ख्वाब नहीं जागे हैं तब तक अलार्म जगाएगी। जिस दिन अंदर में ख्वाब जाग जाएगा तब तो आपको कहना पड़ेगा कि सो भी जा, राइट? <laughs> सोना भी ज़रूरी है, राइट?
यस,
नींद की गोली खानी पड़ जाए शायद, क्योंकि कोई ख्वाब जाग गया है,
सोने नहीं देता।
सोने नहीं देगा फिर क्या कंफर्ट? फिर तो आपको मोहब्बत हो जाएगी कंफर्ट से बाहर जाने की। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि कंफर्ट में वो लोग हैं जिनको अपने काम से और किसी बड़े पर्पस से अभी तक मोहब्बत नहीं हुई है। अगर मोहब्बत हो जाती तो वो कंफर्ट में नहीं रहते। शाहरुख खान कहते हैं कि मैं फ्लाइट से जर्नी करता हूँ तो वो सीट भी हाँ, वो पीछे लेके नहीं जाता, ऐसे ही रहता हूँ। ये कौन लोग हैं भाई? <laughs> इन्हें क्या पड़ी हो, कहते कि नहीं आराम नहीं करना है लाइक। तो आज इतना काम कैसे कोई कर सकता है?
क्या बात है।
क्योंकि वो पैसों से जुड़ा ही नहीं है। हमें लग रहा है पैसों से जुड़ा है, वो जुड़ गया काम से। और जो इंसान काम के अंदर मोहब्बत को प्राप्त कर लिए, वो क्या कंफर्ट, वो तो काटेगा कंफर्ट उसको। आप बहुत अच्छे एक्टर हैं और हम आपसे बोले कि ये दुकान रही, इस दुकान में आपको रोज बैठना है, एक्टिंग में कितने कमा रहे हैं अभी आप? आपने बोला एक करोड़ रुपए कमा रहा हूँ हर साल, काम क्या दस करोड़ देंगे आपको, दस करोड़ सालाना मिलेगा, एक्टिंग नहीं करनी, दुकान में बैठना है।
हाँ,
वो एक्टर आपको लगता है बैठेगा जिसको सच में एक्टिंग से मतलब मोहब्बत है?
नहीं बैठेगा।
वो कहेगा मैं दस साल स्ट्रगल करूंगा, मैं बीस साल मर जाऊंगा एक्टिंग में, मैं उधर ही सड़ जाऊंगा, मैं थिएटर में रहूंगा, नहीं जा पा, पाया अगर बॉलीवुड के अंदर बड़े पर्दों पे तो थिएटर के मंच पे मरूंगा, लेकिन ये दस करोड़ नहीं चाहिए मुझे, एक्टिंग चाहिए।
यस,
So if somebody is feeling that he is being trapped by this particular thing, comfort zone, it means that he needs to check his love for his work.
तो ये पैशन कैसे ढूंढे इंसान? ये बहुत सवाल बहुत सारे लोगों से मैं पूछता हूँ ताकि, क्योंकि बहुत डिफ़िकल्ट है इसको आंसर करना। तो what is your take on this कि ये जो पर्पस की आपने बात की, कैसे मिले इंसान को अपना पर्पस? क्योंकि कुछ लोगों को बहुत कम उम्र में पता चल जाता है कि ये मेरा पर्पस है, लेकिन बहुत सारे उन्हें पूरी ज़िंदगी लग जाती है ढूंढने में कि वो क्या चीज़ है जिससे मेरे अंदर के तार बजते हैं।
अधिकतर लोगों को उनका जो पैशन मिला वो कुछ दूसरे लोगों को कुछ करते हुए देख के मिला।
ओके।
आप कई लोगों की कहानियां पढ़ेंगे जब कई ऐसे एथलीट्स हैं जिन्होंने किसी और को खेलते हुए देखा और उनको लगा कि आई बिलोंग टू दिस, ठीक है। मैंने आपको बोलते हुए सपोज सुना और मुझे लगा कि नहीं नहीं, आई बिलोंग टू दिस। हमारी जो सराउंडिंग है, हम कहाँ हैं, कैसे लोगों के बीच में हैं, क्या देख रहे हैं, वहाँ से आपको अपना कहीं ना कहीं पैशन मिल तो जाता है, आप विश्वास नहीं कर पाते, रिकग्नाइज नहीं कर पाते, या कई बार आप उसे इग्नोर कर देते हैं। ऐसा कोई नहीं है जो ये ना अभी तक समझ पाए कि मुझे पसंद क्या है। मैं आपसे पूछा आपको क्या पसंद है, आप बता सकते हैं कि चाय पसंद है या कॉफ़ी पसंद है, right? It's not so tough. अगर आपको जीभ का पता है तो दिल का कैसे नहीं पता, मन का कैसे नहीं पता? पता तो होगा ना,
<laughs> राइट
तो पता तो है आपको कहीं ना कहीं। नाउ कहीं ना कहीं वो विश्वास नहीं है कि आप उसको कह सके कि या ये करना है,
राइट, वो करेज नहीं आ रहा है, वो बिलीफ नहीं है या फिर राइट
वो करेज नहीं है, वो विश्वास नहीं है। वरना पैशन खोजना मुश्किल नहीं है, विश्वास खोजना मुश्किल है।
<laughs> ब्यूटीफुल,
मुझे एक्टिंग किसी को देख के मजा आ रहा है यार कि आप पंकज त्रिपाठी, राइट, क्या मनोज वाजपेयी, मैं मुझे मजा आ रहा है, मैं देख रहा हूँ दिन भर, और पता तो चल गया कि पैशन मेरा भी एक्टिंग के लिए, लेकिन मैं जा नहीं पा रहा बिकॉज मुझ में वो फेथ नहीं है, मुझ में वो विश्वास नहीं है। दूसरी चीज़ की कई बार आप ज़िंदगी में जो आपके काम हैं उनके लिए पैशन जो जनरेट करते हैं वो अपने पर्पस के चलते करते हैं। जब आप खुद तक सीमित हैं तो आपका पैशन कहाँ तक जाएगा? एक इंसान अपनी फैमिली के लिए कितना पैशनेट हो जाएगा? चार लोग ही आपकी फैमिली में, कितना पैशनेट होंगे भाई आप? भगत सिंह तो नहीं हो सकते आप, होने की आवश्यकता भी नहीं है। देश से मोहब्बत करेंगे तो भगत सिंह पैदा होगा, कोई घर से मोहब्बत करके भगत सिंह पैदा हो जाए, दिस इज इम्पॉसिबल.
राइट।
तो अगर आपका जो पर्पस है वो सीमित है, उसकी परिधि बहुत छोटी है, तो पैशन ही जनरेट नहीं होगा मेरे ख्याल से। Have you ever seen people doing jobs with so much of passion कि मैं तो जॉब कर रहा हूं, मुझे मजा ही आ जाता जॉब करने में, राइट? <laughs> आपको सौ में एक इंसान गलती से मिल सकता है, अदरवाइज मंडे तो होते होते लोगों की आत्मा कांपती है कि आज मंडे हो गया।
<laughs> हाँ।
They are happy on Fridays.
सबसे ज़्यादा हार्ट अटैक्स मंडे को है।
<laughs>
रिसर्च है ये।
ये रिसर्च है। तो इसका क्या मतलब है कि पैशन जो चीज़ है ना वो बहुत कमाल की चीज़ है, वो एक गिफ्ट है, ब्लेसिंग है। ये ब्लेसिंग सबको तब मिलेगी जब वो अपनी सोच की परिधि को बड़ा करेंगे। अगर आप अपनी सोच की परिधि को बड़ा नहीं कर सकते, एंड हियर आई मीन कि सेल्फ से ऊपर सोचना, स्वार्थ से ऊपर सोचना, जब आप स्वार्थ से ऊपर सोचेंगे तो जुनून पैदा होने लगेगा। अच्छा, जो एथलीट्स हैं ये सिर्फ अपने काम के लिए पैशनेट नहीं है सर, ये इसके लिए भी पैशनेट है कि इंडिया का ना वो झंडा मुझे लहराना वहाँ।
Right
They have love for nation. वरना ध्यानचंद बिक ना जाते। हिटलर ने तो खरीदने की कोशिश की थी, उन्होंने तो कहा था कि आ जाओ, तुम तो वहां कुछ भी नहीं हो, यहां ये बना देते, ये बना देते हैं, बड़ा पद दे देते हैं।
राइट
तो वो तो नहीं बिके क्योंकि उनको अपने देश से मोहब्बत थी।
कुछ बहुत प्यारा सा डायलॉग कहा था ना मैंने
हाँ, कि उन्होंने कहा था कि देश मेरे लिए क्या करता है और मेरे लिए क्या कर रहा है, इससे भी बड़ा क्वेश्चन है कि मैं अपने देश के लिए क्या कर रहा हूँ।
वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट
राइट, देश हमारे लिए क्या कर रहा है ये उतना इम्पॉर्टेंट नहीं है जितना कि ये है कि मैं अपने देश के लिए क्या कर रहा हूँ।
<laughs> राइट।
तो पैशन सर उन्हीं लोगों में आएगा जो खुद से बाहर थोड़ा सा निकलेंगे।
तो यहाँ पे एक और चीज़ विश्वास की हमने बात की, तो what is the role of belief? कैसे इंसान बिलीफ पैदा करे? क्योंकि बहुत सारे लोग मैंने देखे कि एक्चुअली ये ट्रुथ है कि लैक ऑफ बिलीफ रहता है, विश्वास नहीं रहता उन पे।
बिल्कुल।
चाहे आप तो सेल्स पे भी कोचिंग करते हैं, तो इवन सेल्स में भी हम देखते हैं कि sales is also a game of belief. Whatever you do in your life it's a game of belief. So what is the role of belief in success and how one can cultivate belief? कैसे पैदा किया जाए अगर नहीं है तो?
मैं आपको एक इंसिडेंट बता रहा हूँ। मैं एक इंटरव्यू देख रहा था और शायद या टॉक था उनका, नवाजुद्दीन सिद्दीकी का।
अच्छा।
तो उन्होंने कहा कि जब मैं शुरू में जा गया, मुंबई गया और मैं बोल रहा था कि मैं एक्टर हूँ, तो लोग बोलते कि तुम एक्टर हो? <laughs> देखिए, जब मैं ऑडिशन देने जाता था या वहाँ जब मैं मिल रहा था लोगों से, तो किसी को विश्वास ही नहीं होता था कि मैं एक्टर हूँ। And people used to have some other perception of actor. Bollywood में तब एक अलग परसेप्शन था, एक्टर होने के लिए आप स्मार्ट होने चाहिए, आपकी बॉडी होनी चाहिए। और नवाजुद्दीन सिद्दीकी जाके बोल मैं एक्टर हूँ, तो अच्छा सच में? <laughs> ये वाली बात। उन्होंने कमाल की बात की वहाँ। उन्होंने कहा कि तब उस वक्त जब कोई मुझ पर विश्वास नहीं कर रहा था तो मुझे लगातार रिजेक्शंस मिल रहे थे, तब उस वक्त भी मुझे इसलिए विश्वास था क्योंकि मुझे अपने एजुकेशन पे विश्वास था।
ओके।
मैं सीख के आया हूं, एनएसडी से हूं भाई, फालतू का इधर मुंबई नहीं आया हूं, उधर से लेके आया हूं। मैंने वक्त दिया है, सीखा है। तो जिस वक्त पूरी दुनिया मुझ पे विश्वास नहीं कर रही है, उस वक्त भी मेरा विश्वास नहीं डोल रहा है, नहीं शेक कर रहा है। वही because I have got faith in my education. अगर किसी के अंदर विश्वास नहीं है, इसका मतलब है उसकी लर्निंग्स, उसका एजुकेशन कमजोर है।
राइट।
आपको नहीं लगता कि आप एक अच्छे इन्फ्लुएंसर बन सकते हैं, एक अच्छे यूट्यूबर बन सकते हैं या फिर एक अच्छे कोच बन सकते हैं? इसका क्या मतलब है? स्किल के ऊपर खर्च नहीं किया अभी,
हाँ।
लर्निंग्स पे खर्च नहीं किया आपने। मैं लर्निंग्स में चार लाख रुपए खर्च कर दूं, उसके बाद आप आके मुझे बोलो कि मैं नहीं कर सकता, साहब मैं आपको सुनूंगा ही नहीं, क्योंकि मुझे चार लाख याद आएंगे और उधर वो एक साल रश कि मैं चार लाख दिया मैंने, एक साल दिया मैंने, and if I have been honest over there, right, in learning the things, right, जो चीजें मुझे मेरे मेंटर्स ने बताई, कोचेस ने बताई और मैंने सीखी है और अप्लाई कर किया है और मुझे पता है कि नहीं यार मुझ में है वो चीज, तो डेफिनेटली आज नहीं तो कल दुनिया को भी पता चल जाएगा।
और अप्लाई भी करना किया है।
सो, विश्वास के लिए मुझे लगता है कि पहली चीज़ आपको जो कल्टीवेट करनी होगी दैट इज़ एजुकेशन. आपकी जो स्किल है उस पर आपने कितनी मेहनत की है। और दूसरी चीज़ कि आपको हमेशा ये पता होना चाहिए कि क्विक सक्सेस, क्विक अप्रूवल इस दुनिया में बहुत कम लोगों को मिला है।
हाँ।
हम अविश्वास क्यों करते हैं? क्योंकि हम क्विक अप्रूवल चाहते हैं। मैं कह रहा हूं कि मैं कमाल का आदमी हूं और मैं चाहता हूं कि आप तुरंत मान लें।
<laughs>
और दुनिया की एक अपनी रीत है कि दुनिया तुरंत नहीं मानती।
राइट.
आप बादशाह हैं, आप बहुत खतरनाक आदमी हैं, आप साबित कीजिए, you prove yourself,
Before we move to the rapid fire,
right.
successful होने के लिए any three to four things that you want to give to our audience, कि किसी भी फील्ड में अगर सफलता चाहिए तो दो तीन ऐसी बातें जो फॉलो करनी ही चाहिए।
किसी भी फील्ड में सफल होने के लिए पहली चीज़ कि आपको उस फील्ड में जो लोग सफल हैं उनको देखना है कि वो एग्जैक्टली क्या कर रहे हैं, उनकी जर्नी क्या रही है, उन्होंने एग्जैक्टली क्या किया और उसको सीखना है।
राइट
यानी पहली चीज़ लर्निंग्स है, एजुकेशन वही लर्निंग्स है कि आप कमाल की लर्निंग्स लीजिए, लर्निंग्स पे इन्वेस्ट कीजिए। वो खर्चा नहीं है, वो निवेश है। कई लोग वो निवेश नहीं करना चाहते और वो डायरेक्ट कुछ बनना चाहते हैं।
राइट
तो अगर आप डायरेक्ट बनना चाहते हैं तो आप फंसेंगे, क्योंकि डायरेक्ट आप बनेंगे नहीं, प्रोसेस से तो गुजरना होगा। पहली चीज। दूसरी चीज, पेशेंस रखिए। वो कहते हैं ना कि भगवान के पास दो अकाउंट चलते हैं, वो करंट और सेविंग।
ओके
तो कुछ लोग के करंट अकाउंट चलते हैं, वो काम करते हैं उनको फल मिलता है, वो काम करते हैं फल मिलता है, काम करते हैं फल मिलता है। और कुछ ऐसे लोग होते हैं जिन जो काम कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, सब कुछ सही कर रहे हैं, बट रिजल्ट नहीं मिल रहा।
मेहनत कर रहे हैं, रिजल्ट नहीं मिल रहा, मेहनत कर रहे हैं, रिजल्ट, सब कुछ सही कर रहे हैं बट रिजल्ट नहीं मिल रहा, उनका सेविंग अकाउंट चल रहा है। जिस दिन मिलेगा सूद समेत मिलेगा, इंटरेस्ट के साथ मिलेगा। सो पेशेंस आपके पास होना चाहिए।
क्या बात है।
And third thing, never give up.
हाँ।
छोड़िए मत, कुछ भी हो जाए, और एक फील्ड को अपनी जिंदगी दीजिए। मैं ये कहना चाहता हूं, give your life to one field, to one area, to one subject. Sachin आज इसलिए सचिन है क्योंकि उन्होंने पूरी जिंदगी क्रिकेट को दे दी। लता मंगेशकर जी इसलिए लता मंगेशकर हुई क्योंकि वो म्यूजिक को दे दिया पूरा जीवन। मोदी जी इसलिए मोदी जी है क्योंकि पॉलिटिक्स को पूरा जीवन दे दिया। हम और आम लोगों की समस्या क्या है, हम थोड़ा थोड़ा सब करना चाहते, थोड़ा ये भी करा लो, थोड़ा ये भी कर लेते हैं, थोड़ा ये भी, and we are means ready to change, to shift our field, कि तुरंत तुरंत बदल देंगे, इसमें नहीं मिल रहा ये करते हैं, इसमें नहीं मिल रहा ये करते हैं। तो आप लीजेंड्स तो कभी नहीं बने, क्योंकि लीजेंड वही है जिसने अपनी लाइफ को एक चीज को समर्पित कर दिया कि ये जिंदगी यही करूंगा, अगले जन्म में आइए आप दूसरे काम के लिए, राइट, अभी यही करूंगा।
राइट, <laughs>
तो जब इस प्रकार का जिद होता आपका, तो यूनिवर्स आपके सामने झुक जाती,
ब्यूटीफुल, सपोर्ट करने लगते है।
बना दो ना एक्टर इसको यार, छोड़ो, राइट, ये कह रहा यही मरूंगा।
<laughs> कहते हैं ना that universe always fall in love with a stubborn soul.
<laughs> हाँ, क्या बात है, क्या बात है, great.
<laughs> तो
Universe always falls in love with stubborn souls. हाँ, तो वही है जिद्दी दिल।
यस, <laughs>
हाँ, तो वो जिद्दी दिल अगर आपके पास है तो सही बात है, यूनिवर्स झुकता है।
ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल जी। So now will move to the rapid fire Shashish. चलिए शशिश, रेडी?
या
जिंदगी आपके लिए क्या है?
जर्नी
आपको सबसे ज़्यादा कौन इंस्पायर करता है?
मुझे सबसे अधिक मेरा काम इंस्पायर करता है।
बहुत बढ़िया। बिग ड्रीम अचीव करने का पहला स्टेप क्या है?
शुरू कर दो, जितना है जो कुछ भी वहीं से शुरू कर दो
सपनों के लिए सेक्रीफाइस करने के लिए इंसान को किन किन चीज़ों के लिए तैयार रहना चाहिए?
सब कुछ। अगर आपके पास एक ऐसा गोल है जिसके लिए आप सब कुछ सेक्रीफाइस कर सकते हैं, यहाँ तक कि खुद को भी, अपनी ज़िंदगी को भी, तो समझिए आप ब्लेस्ड हैं।
अपने पैशन को फॉलो करें या रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी करें?
अगर आप अपने पैशन को फॉलो करेंगे तो ये सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी ही यही है।
सेल्फ मोटिवेटेड रहने के लिए एक चीज़ जो आपके पास हमेशा होती है, फॉर एग्जाम्पल,
हैबिट्स। आप अगर आप मान के चलिए कि आप एक घंटे किताब पढ़ते हैं और इससे आपको ये फील आता है कि मैं कमाल का इंसान हूँ, तो सुनिए 24 घंटे में कुछ भी कीजिए, एक घंटे पढ़ लीजिए, क्योंकि उससे आपको फील आता है कि मैं कमाल का इंसान हूँ।
आपकी जर्नी की सबसे खूबसूरत बात क्या है?
मैं रुका ही नहीं, आई नेवर स्टॉप्ड। मैं कभी रुका नहीं, मैं कभी डिप्रेस नहीं हुआ। ऐसा नहीं कि समय हमेशा अच्छा रहा, लेकिन मैं रुका नहीं, मुझे रुकना नहीं आता। I was involve in doing something.
आपके बैकग्राउंड से आने वाले लोगों के लिए एक मैसेज।
You can do anything right, have faith in yourself.
सही टीम मेंबर चूज़ करने के लिए तीन ग्रीन फ्लैग्स क्या है?
सही गलत टीम मेंबर्स कोई नहीं होता, राइट? लोग लोग होते हैं, आप उनको कैसे नर्चर कर रहे हैं, दैट इज़ इंपॉर्टेंट. हर इंसान अच्छा होता है, शराब पीने वाला अच्छा है, सिगरेट पीने वाला अच्छा है, राइट? उसमें करेज है, उसको पता है कैंसर होगा फिर भी पी रहा है, <laughs> करेज तो है, उसको डायरेक्शन आपको देना है, राइट? <laughs> मैं किसी इंसान को खराब नहीं मानता, राइट? मैं तो, मुझे सब कमाल के लगते हैं। आपके पास वो क्षमता होनी चाहिए कि डायरेक्शन बदल दो उसका, चेंज द डायरेक्शन.
एंटरप्रेन्योर बनने के लिए कौन सी तीन वैल्यूज सबसे इंपॉर्टेंट है?
सबसे पहली चीज़ कि आप लोगों से मोहब्बत करते हो, आप लोगों की फिक्र करते हो, आप जो कुछ भी लेके आ रहे हैं उसका केंद्र लोग हैं, राइट? दूसरी चीज़, आप कुछ चेंज लेके आना चाहते हैं, आप वही नहीं करना चाहते जो हमेशा से किया जा रहा है। You want to bring something innovative, something new. और तीसरी चीज़ कि आपके पास कमाल का करेज होना चाहिए ताकि आप रिस्क ले पाएँ। अगर आप रिस्क नहीं लेंगे तो एंटरप्रेन्योरशिप से आप बहुत दूर हैं, राइट?
दोस्ती आपके लिए क्या है?
मेरे लिए दोस्ती है कि हम अंदर से जुड़े हुए हैं और अंदर से एक दूसरे की फिक्र करते हैं। फिक्र,
कि भले ही पार्टीज में अवेलेबल नहीं है लेकिन परेशानियों में अवेलेबल रहेंगे।
और वो क्या बात है, <laughs> सच a beautiful thing, right?
<laughs>
हाँ,
अपने 18 साल के सेल्फ को क्या एडवाइस देना पसंद करेंगे?
मुझे लगता है कि और किताबें पढ़ना चाहिए था, राइट? और किताबें पढ़ते तो और आगे रहते और अच्छा करते, राइट? किताबें पढ़ना था।
लवली।